नमस्कार दोस्तों, ambey services चैनल पर एक बार आज फिर से स्वागत है। आज की जो हमारी वीडियो है वो fino payment bank पे बनी हुई है, जिसमें आपको कितना कमीशन मिलता है, आप महीने में कितना कमाई कर सकते हैं, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। आपको क्या-क्या फैसिलिटी जो है इस fino payment bank में है, जिसको गांव में लोग लगा करके aadhar card से, कई लोग ऐसे भी बंदे हैं जो लाख डेढ़ लाख रुपए महीना कमाते हैं fino payment bank या CSP जो भी है। बट fino सबसे बेस्ट है इसलिए क्योंकि इसकी सर्विस बहुत ज़बरदस्त है। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो हमारा जो टॉपिक fino payment bank पे ही है। तो fino payment bank जो है आपको क्या-क्या सर्विस देती है, तो आप देखेंगे कि fino payment bank जो है आपको आ, आपका सेविंग अकाउंट भी fino पे पे कर सकते हैं आप, और आपका सेविंग अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, सेविंग अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं आप। यहाँ पर आप देखेंगे करंट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं आप, ठीक है। और आपको fino payment bank, जाहिर सी बात है अगर fino payment bank नाम है तो एक तरीके का बैंक ही है, तो सारी चीज़ें जो वो जो बैंक करती है वही चीज़ें ये भी करती है। आपको डेबिट कार्ड भी देगी fino payment bank, इस तरीके का कार्ड इनका होता है। तो ये सब काफ़ी फैसिलिटी देती है, आ, बहुत अच्छा सर्विस भी है fino payment bank का। आप किसी को भी क्यूआर कोड के थ्रू जो है पेमेंट कर सकते हैं, यूपीआई का भी ऑप्शन देती है ये। इंश्योरेंस भी आपका करवाती है, आप इंश्योरेंस चाहें तो fino payment bank से ले सकते हैं इंश्योरेंस, किसी भी तरीके का व्हीकल जो होता है इंश्योरेंस वो भी ले सकते हैं, और हेल्थ इंश्योरेंस जो जो चाहे आपको वो आप ले सकते हैं fino पे। और fino पे है जो किसी को भी आप जो है पैसे जो है उसके अकाउंट से कट करके आप कैश के रूप में किसी को सेम वही <coughs> आपका ATM वाला ही काम है कि आप जैसे कार्ड डाल करके पैसा निकालते हैं, तो ये जो है आ, आपका कार्ड से ही पैसा निकाल देते हैं आपके aadhar card या मोबाइल नंबर डाल करके। और ये सब चीज़ें हैं। अब जो बात है कि fino payment bank, हालांकि हम आईडी देते तो हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल हमारी आईडी अभी वर्किंग कंडीशन नहीं है। कुछ हमारा एक कोड है उसके वजह से रुका हुआ है। हम अभी आपको टाटा इंडिकस का ATM ज़रूर प्रोवाइड करा सकते हैं। तो जो ये वीडियो है आज हम बताएंगे कि fino payment bank पे जो है आप कैसे आईडी ले सकते हैं। तो
की आईडी लेने के लिए आपको जो है प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड करना होगा जिसका नाम इन fino mitra है, और इसका डाउनलोड जो लिंक होगा वो मैं डिस्क्रिप्शन में ज़रूर दूंगा, तो आप भी इनसे डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के बाद जो है fino mitra ऐप जो है, इसमें आप दो तरीके से, या तो आप रिटेलर का ले सकते हैं, एज ए डिस्ट्रीब्यूटर एक ले सकते हैं, दो ऑप्शन होता है। तो आप अपना खुद का आ, चलाना चाहते हैं तो इसके लिए भी है, अगर डिस्ट्रीब्यूशन जो डिस्ट्रीब्यूटरशिप है वो भी आप ले सकते हैं। तो आ, मुझे मोबाइल रिकॉर्ड करके दिखाना पड़ रहा है क्योंकि कारण ये है कि इसकी सिक्योरिटी हाई होती है तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग नहीं हो सकता, तो हम आ, कैमरे के ही ज़रिए जो है रिकॉर्ड कर रहे हैं।
तो आप जब डाउनलोड करेंगे fino mitra, उस पर बार बार आपसे अलाउ करने के लिए कहेगा, वो सारी परमिशन आपसे लेगा, लैटिट्यूड, लॉन्गिट्यूड, लोकेशन। Then उसके बाद हम प्रोसेस करेंगे कि अगर आप पहले से ही लॉगिंग है इन सब चीज़ों में, तो आपको सिर्फ यहाँ पे यूज़र नेम डाल करके इंटर कर देना, कंटिन्यू कर देना है, आपका लॉगिंग जो कि हो जाएगा। लेकिन अगर आप नए हैं, registration करना चाहते हैं, तो आप इस पर क्लिक करेंगे बिकम fino merchant पे। बिकम fino merchant पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो फिर से ये परमिशन मांगेगा कि allow Mitra to record audio, तो ऑडियो भी रिकॉर्ड रिकॉर्ड करने के लिए अलाउ करवाएगा कि इसमें ऑडियो भी रिकॉर्डिंग आप कर सकते हैं। तो <clears throat> हम जो है इस पर परमिशन क्लिक कर दिया हमने। अब जो है आ, आपका जो है fino merchant के अकाउंट पे जाएंगे। उसके बाद आपसे ये आ, बोल रहा है कि welcome to Fino V K Y C, मतलब कि fino का जो है वो वीडियो वाला जो के वाई सी है, यहाँ पे नीचे देखिए लिखा है वीडियो के वाई सी प्रोसेस करने के लिए हमें क्या क्या चाहिए, तो वो aadhar card है आपका, दूसरा pan card आपके पास होना चाहिए, और रूम की जो आ, आ, जो कलर होगा रूम का वो भी चीज़ें यहाँ पे मतलब वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए, क्योंकि वीडियो से ही आपकी के वाई सी कंप्लीट होती है। गुड कनेक्टिविटी होनी चाहिए, नेट आपके पास एक अच्छा होना चाहिए। और ये चीज़ें मोबाइल पे भी आप जो है आईडी बना सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास लैपटॉप ही रहे। तो registration करने के लिए सबसे पहले हम यहाँ कट मार्क का जो ऑप्शन है उसको कट करेंगे, तब हमारा ये ओपन होगा मोबाइल नंबर डालने के लिए। तब आ, उसके बाद जो है हम अपना जो है मोबाइल नंबर इसमें डाल देते हैं। आप अपना जो भी जिस नंबर से registration करना चाहें उस नंबर से डाल सकते हैं। उसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक करिए। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपके पास एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को जो है इसमें आपको सबमिट कर देना है। तो मेरा जो ओटीपी है वो आ चुका है, वो मैं सबमिट कर रहा हूँ। सबमिट करने के बाद आप इसको जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही आपका आपसे ये सारी डिटेल्स पूछेगा कि आपको आ, क्या-क्या करना है, तो ध्यान से ज़रूर देखिएगा, क्योंकि दोनों के बारे में मैं बताऊंगा कि जो डिस्ट्रीब्यूटर लेना चाहते हैं वो किस तरीके से कर सकते हैं, और जो आईडी लेकर के अपने दुकान में अपने घर के पास ही चाहते हैं कि नहीं मैं आईडी ही सिर्फ ले लूं और पैसा दूं लोगों को और उसी ट्रांजैक्शन का जो भी कमीशन हम कमाएं, वो सारी चीज़ें जो हैं registration कैसे करनी है वो मैं बताऊंगा। अगर पहला जो है हमारा अकाउंट सिलेक्शन है, अकाउंट सिलेक्शन में जो है कि होल्डिंग जो टाइप है वो किस तरीके का होगा, इंडिविजुअल होगा या फिर आपका सोल प्रोपाइटर, मतलब आप पर्सनल नेम से करना चाहेंगे कि आपके पास कोई जीएसटी है उस नाम से registration या फिर आईडी लेना चाहते हैं। तो आ, सबसे पहले आ, मेरा तो पर्सनल नेम से मैं बनाऊंगा, आप पर्सनल नेम से कर दें, इंडिविजुअल जीएसटी के चक्कर में ना पड़े तो ज़्यादा सही रहेगा। सिलेक्ट टाइप आप किस तरीके का लेना चाहते हैं, merchant बनना चाहते हैं या फिर डिस्ट्रीब्यूटर। merchant वो होते हैं जो आ, एक आईडी लेकर के एक अपने लोकल एरिया में एक छोटी सी दुकान में बैठ जाते हैं और पैसा कैश लेकर के aadhar card से पैसा निकालते हैं, अकाउंट ओपन करते हैं, कार्ड देते हैं। ये सब सारी चीज़ें जो है इनसे ही होती हैं। तो आ, ये हुआ आपका merchant. और डिस्ट्रीब्यूटर वो होते हैं जो आ, एक उनको पर्टिकल पर्टिकुलर जो है एरिया दे दिया जाता है और वो आ, fino की जो है आईडी दूसरों की जनरेट करते हैं, उस पर उनको जो भी कमीशन मिलता हो। मान लीजिए सपोज that एक आईडी जनरेट करते हो दस रुपये, तो fino की जो डिस्ट्रीब्यूटरशिप है वो लेना सही नहीं है, बल्कि आपको ये लेना सही है कि डायरेक्ट आप merchant हो जाएं, किसी डिस्ट्रीब्यूटर को ले करके आप करवा सकते हैं या फिर डायरेक्ट fino के ब्रांच पे जा कर के भी करवा सकते हैं। हम भी जो है डिस्ट्रीब्यूटर हैं fino के, तो हम जो है आपको आईडी दे सकते हैं। तो हमने डिस्ट्रीब्यूटर पे क्लिक किया। डिस्ट्रीब्यूटर पे क्लिक करने के बाद हमसे ये पूछता है कि पॉलिटिशियन पॉलिटिकली आप एक्सपोर्ट पर्सन हैं या नहीं हैं, तो आप नो पे करिए क्लिक, क्योंकि आप नहीं हैं। और ये है F T C A declaration, इसको भी आपको चेक मार्क कर देना है। चेक मार्क करने के बाद आपसे ये एग्रीमेंट दिखा करके ये एक्सेप्ट करवाएगा कि आपका ये जो आ, कर रहे हैं आप आ, ये सब कुछ सही है। और ऊपर ऊपर में यहाँ पूछ रहा है कि I am the tax residence of India, I am tax residence of out of India, मतलब कि हम जो टैक्स की लाइबिलिटी भरते हैं वो इंडिया में भर रहे हैं या फिर दूसरे किसी और कंट्री में भर रहे हैं, तो उसके लिए ये दे रहा है। तो आपको I am tax residence of India वाले पे ही क्लिक करना है और उसके बाद एक्सेप्ट कर लेना है। एक्सेप्ट करने के बाद आपको जो है यहाँ पे नॉन बी पी सी एल होता था पहले ऑप्शन, अभी सिर्फ बी पी सी एल दिया हुआ है, स्टैंडर्ड है और U P S R M S R L M है। तो मैं स्टैंडर्ड अगर कर दूं तो स्टैंडर्ड एक बीच का होता है कि न ज़्यादा न कम, तो ये चीज़ें होती हैं। पेमेंट सिलेक्शन जो होता है इसमें दो हज़ार रुपये मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर के लिए लगाना पड़ता है, तब जा कर के आपको जो है मास्टर डिस्ट्रीब्यूटरशिप मिलती है। मैं अभी पेमेंट नहीं करूंगा तो मैं पे लेटर पे कर सकता हूं। अगर आप चाहें कि नहीं आप साथ साथ आईडी बनाते बनाते ही आप जो है इसका पेमेंट कर दें, तो आपको पे नाउ पे क्लिक करके आपको नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद जो है आपसे वो आपका आधार नंबर पूछेगा, पैन नंबर पूछेगा। तो सबसे ऊपर जो है वो आपका आ, मेरा जो है आधार नंबर है, तो आपका जो अपना आधार नंबर होगा जिस नाम से आपको लेना होगा उस नाम से जो है आप अपना aadhar card का जो भी नंबर है, pan card का नंबर जो है वो चीज़ें भर दीजिए। ये हमने भर दिया। जैसे ही आप pan card आप भरेंगे यहाँ पर टिक मार्क आ जाता है कि सब कुछ ओके है आपका। अब आधार लिंक टू पैन लिंक है कि नहीं आपका आधार पैन से, तो यस या नो कर सकते हैं आप। मेरा तो लिंक है, अगर नहीं लिंक होगा तो भी कोई। मैंने जो अपना aadhar card नंबर अब डाल दिया है। Aadhar card नंबर डालने के बाद आपको सिंपली जो है नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक होते ही आपका please provide us consent to move future, इसको ओके कर देना है। और यहाँ पे आपको टिक मार्क करने के लिए कह रहा है, तो ये ज़रूरी है करने के लिए। इसके बाद आप जो है नेक्स्ट कर दीजिए। फिर से आपका aadhar card जो रजिस्टर्ड है उस पर एक ओटीपी आएगी, जो आपका बैंक में जो आपका आधार जो है आ, उस अकाउंट से लिंक होगा मोबाइल नंबर आधार से, तो उसी पे आपका जो है एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको भर देना है। मेरा ओटीपी आ गया है, मैं इसको सबमिट कर देता हूँ। इसको करने के बाद आपके पास देख रहे होंगे यहाँ टाइम दो मिनट तीस सेकेंड, तो इसके बीच में ही आपको जो है आ, कर देना है सबमिट। नेक्स्ट हम कर दिया। नेक्स्ट हम करने के बाद आपका जो है यहाँ पे aadhar card ऑटोमेटिक ले लेगा। Aadhar card लेने के बाद आपका फ़ोटो भी आ जाएगा। ये देख रहे हैं मेरी फ़ोटो आ गई है, तो आपकी भी फ़ोटो इस तरीके से आ जाएगी, पूरा नाम आ जाएगा, डेट ऑफ बर्थ सब कुछ ये ऑटोमेटिक ले लेगा। ईमेल आईडी अगर आपसे वो मांगता है तो ईमेल आईडी प्लीज़ ज़रूर दें उनको। जैसे मेरी एक ईमेल आईडी है, मैंने भर दिया। आप भी आ, कोई भी ईमेल आईडी आप दे सकते हैं। आपके पिताजी का क्या नाम है वो सारी चीज़ें यहाँ पे शो हो जाएगी। मदर का क्या नाम है नहीं आया है, बट कोई इशू नहीं है, पिताजी का नाम आ ही गया है। अब जो है वो आपका नेशनैलिटी पूछा उसने, आप आपने डिक्लेयर कर दिया कि हम इंडियन हैं। और ऑक्यूपेशन आपका व्यवसाय क्या है, सेल्फ एम्प्लॉय हो या सेल्फ एम्प्लॉय प्रोफेशनल हो, क्या हो आप, तो आ, आप जो है कुछ भी भर सकते हैं। मैं अदर पे कर देता हूँ, मैं सर्विस प्रोवाइडर हूँ, मेरा भी सेल्फ बिजनेस ही है इस तरीके से अगर कहा जाए तो इस तरीके से होगा। आपका एड्रेस सेम एज आधार वाला रहेगा कि डिफरेंट आप एड्रेस रखें रखेंगे मेलिंग प्रोसेस का, ठीक है। तो आप जो है सेम इस पर क्लिक कर दीजिए, आपका पुराना जो एड्रेस होगा वो ऑटोमेटिक फिल हो जाएगा इसमें। तो मेरा जो एड्रेस है वो ऑटोमेटिक फिल हो चुका है। अब आपका वर्किंग एड्रेस ये पूछ रहा है कि आप कहाँ पे काम करना चाहते हैं, तो आ, आप सेम चीज़ें जो आपको भरनी है वो एड्रेस जो है आप यहाँ से भर सकते हैं कि आपका ऑफिस एड्रेस, आप काम कहाँ करते हैं। तो काम करने का जो है वो आप भर लीजिए अपने हिसाब से। तो मैं अपना भर देता हूँ।
मेरा जो एड्रेस है वो ऑटोमेटिक मैंने <clears throat> वो वाला पुराना वाला ही डाला है जो मेरा आधार पे है, और काम करने का एरिया भी मेरा वही रहेगा। Uttar Pradesh state already selected है। सिटी आपका जो है सोनभद्र मेरा है, तो सोनभद्र आप, आपका जो भी होगा आपका जो है यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आ, मेरा जो है वो आ चुका है। बाकी नीचे जो भी आप भरना चाहें अपने हिसाब से कई सारे दिए हुए हैं जगह, आप जो है उसको करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपका जो है यहाँ पे मदर नेम मांग रहा है मेरा, ये ज़रूरी है भरना, तभी ये आगे नहीं जा रहा है। तो मैंने अपने मम्मी का नाम भर दिया, आप भी अपने माताजी का नाम जो भी है भर दीजिएगा। कहने का मतलब ये है कि ये सारी चीज़ें आपको कंप्लीट करनी बहुत ज़रूरी हैं। तो आ, नहीं हो पाएगा ऐसे, अभी कुछ और भी बच रहा है जिसकी वजह से चीज़ें जा नहीं पा रही हैं। अच्छा, ब्लॉक आपका जो पूछ रहा है वो ब्लॉक पूछ रहा है कि ब्लॉक क्या है, तो आ, मैंने ब्लॉक भर दिया, इसकी वजह से जो है मेरा आगे नहीं जा रहा था। सेंटर क्या पड़ेगा वो आप अपने हिसाब से भर लीजिए भर लीजिएगा। तो मेरा इसमें कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं नेक्स्ट करके देखता हूँ, अगर नहीं होता है तो ब्लॉक मैंडेटरी है, इसमें ब्लॉक्स मैंने भर दिया है, हालांकि ऑलरेडी सबमिट हो चुका है मेरा ब्लॉक। ये भी ब्लॉक में मतलब पूरा ये चीज़ें करना बहुत ज़रूरी है। बार बार ब्लॉक मेरा एड्रेस अब ये ले चुका है। अब आपको मंथली इनकम का स्लैब है वो आपको दिखाना पड़ेगा कि आप महीने में कितना कमा लेते हैं। मान लीजिए मैं दस से बीस हज़ार पच्चीस हज़ार के बीच में कमाता हूँ तो ये डाल दूंगा महीने में कितनी इनकम है मेरी, तो आप भी अपने हिसाब से डाल सकते हैं। एनुअल जो टर्नओवर होगा, आप साल में कितना कमा जाते हैं, तो ये बीस हज़ार का एवरेज अगर लगाया जाए तो बारह दूनी चौबीस, दो, दो लाख चालीस हज़ार रुपये। तो मैं इसके बीच में एक लाख से पाँच लाख के बीच में कर देता हूँ। उसके बाद नेचर ऑफ बिजनेस पूछ रहा है आपसे कि किराना दुकान है क्या है, पेट्रोल पंप पे आप लगाना चाहते हैं, रेजिडेंस हो आप, कस्टमर सर्विस सेंटर हो आप, और या फिर मनी ट्रांसफ़र एक्सचेंजर हो आप, जो भी आपकी कैटेगरी है, आप जो है ट्रैवल एजेंट ट्रेवल वाले एजेंट हो उस पर भी आप कर सकते हैं। मोबाइल शॉप है आपकी उस पर भी आप कर सकते हैं। और साइबर वाले से हो सकता है, मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं, customer service centre authorised CSP जिसको बोलते थे सब, आ, ये वो चीज़ें हैं। रेस्टोरेंट और फूड में आप इस्तेमाल करना चाहते हैं fino, तो इस तरीके से आप जो है दे सकते हैं कोई भी। मेरा जो है अदर रहेगा क्योंकि मैं डिस्ट्रीब्यूटरशिप ले रहा हूँ तो मेरा अदर है। इंश्योरेंस एजेंट अगर आप होंगे तो इस पर यस करिएगा, नहीं तो नो करिएगा। मेरे केस में मैं नहीं हूँ एजेंट तो मेरे में नो रहेगा। शॉप फेस्टिवल जो है वो आ, आपका ऑनर खुद का है या फिर रेंटेड है, तो आप जो भी आपका रेंट पे लेके लगाना चाहते हैं तो रेंट पे दिखाइए, नहीं तो आप ऑनर हैं तो ऑनर दिखाइए। हाउ लॉन्ग इन बिजनेस, कितने दिनों से आप इस बिज़नेस को जान रहे हैं, तो छः से लेके बारह मंथ या एक से लेके तीन साल, जो भी आपको सही लगे आ, आप इसको कर सकते हैं। How many customer visit daily, आपके दुकान पे लगभग कितने लोग डेली आ जाते हैं, तो आप जो है दस से पच्चीस, दस, दस से कम या फिर पच्चीस से पचास, पचास से ऊपर, तो आपका जो भी हो वो आप कर सकते हैं। Number of person engaged in activity, self हो या इंडिविजुअल हो आप, ये आपको नंबर ऑफ डालना है। मार्केट का जो रिपुटेशन है आ, वो स्टैंडिंग इन लोकेलिटी जो है पुअर है, गुड है या बेटर है, तो आप जो भी आपको सही लगे आप वो कर सकते हैं। मेरे केस में गुड या बेटर करूँगा मैं, आप भी गुड या बेटर में से ही चुनाव करिएगा अपना। Adjust cash management process of elements in total turnover, total turnover जो है आप एडजस्ट मैनेजमेंट प्रोसेस कितना परसेंट जो है कैश एलिमेंट टोटल टर्नओवर कर लेते हैं, पच्चीस परसेंट कर लेते हैं, पचास परसेंट या फिर पचहत्तर परसेंट, सौ परसेंट, जो परसेंटेज हो। मेरे केस में मान लीजिए पच्चीस हज़ार का टर्नओवर मैं कर लेता हूँ तो मैं पच्चीस हज़ार का डाल देता हूँ। उसके बाद आपसे ये नीचे पूछता है कि ability employment technology solution in financial business, do you uses WhatsApp, does call, किस तरीके से आप करना चाहते हैं, डज ट्रांजेक्शन जो है ऑनलाइन ट्रांजेक्शन होगी आपकी, use mail from communication, mail के ज़रिए भी आप, तो आप जो है कुछ भी आप सेलेक्ट कर लीजिए, आपको जो सही लगे। मैं समझ लीजिए कि व्हाट्सअप से मेरे लीड हैं सब सारी। एजुकेशन आपकी क्या है वो एजुकेशन आप बता सकते हैं, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, जो भी आपको समझ में आए, दस पास हैं, ग्यारह इंटरमीडिएट आप कर चुके हैं, जो आपको समझ में आए। मेरे केस में मान लीजिए मैं ग्रेजुएट हूँ, मैंने भर दिया। Do you have other business, अगर है तो क्लिक करिए, नहीं है तो आप चेक मार्क करके आगे बढ़ जाइए। हालांकि ये पूरा चीज़ें ज़रूर यहाँ भरनी पड़ेगी क्योंकि इसके बिना आपका जो है आगे प्रोसेस नहीं होगा। तो do you have any business, yes या नो करें। मेरे केस में नहीं है, आ, मेरे केस में है, मैं टाटा का मास्टर मैं भरूंगा यस। और in your work own on rented, जहां आप काम कर रहे हैं वो रेंटेड है या खुद की अपनी है, तो ये चीज़ें भी आपको दिखानी है कि रेंटेड कितने महीने से हैं आप, छः महीने से या वर्किंग फ्रॉम होम से कर, मैं तो वर्किंग फ्रॉम होम नहीं है, मेरा घर से ही काम चलता है, मेरे पास ऑफिस का सपोर्ट होता है। तो आप जो भी आपके केस में वो भरें।
If your business registered under GST yes या नो करें। अगर जीएसटी है तो यस करें, नहीं है तो नो करें। उसके बाद नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट करने के बाद आपका यहाँ देखेंगे pan card pan card का नंबर ऑलरेडी आ गया, जीएसटी यहाँ ले लिया है, बट मैंने नो किया था तो इसलिए आ, ये क्लियर नहीं दिखा रहा है। अब load generate code, other code, ये सब चीज़ें पूछ रहा है। तो नॉमिनी आप किसको बनाना चाहते हैं, जिसको भी आप बनाना चाहें उसको आप बना सकते हैं। नॉमिनी मैंने डाल दिया। रिलेशन विथ अकाउंट होल्डर के साथ आपका रिलेशन क्या है, तो नॉमिनी डेट ऑफ बर्थ पहले पूछ रहा है। तो सबसे पहले रिलेशन अकाउंट, सारी चीज़ें जो हैं आपको भरनी बहुत ज़रूरी है। एड्रेस वही रहेगा सेम। डेट ऑफ बर्थ आप जो है नॉमिनी का भर सकते हैं, जो भी आपका नॉमिनेशन, जो भी नॉमिनी बनेगा उसकी एड्रेस भर सकते हैं। रिलेशनशिप क्या है आपका आ, उनसे ये भी भरना है। जैसे मैंने अपने मम्मी जी का नाम भर दिया। अब आपसे पूछेगा कि जनरेट डिटेल्स, तो जनरेट डिटेल्स पे जाने के लिए type of type of your phone smart है या फिर आप जो है बेसिक काम करेंगे। हाउस होल्ड जो है आपकी अपनी है। सिलेक्ट व्हीकल टू व्हीलर है आपके पास, फोर व्हीलर है, थ्री व्हीलर है, क्या है वो अपने हिसाब से आप भर लीजिएगा। बाकी जो कैटेगरी है मैंने अपना भर लिया है। आप किसमें आते हैं, ओबीसी जनरल जिसमें आते हैं उसमें आप भर दीजिए। Number of earning member in family, कितने लोग की अर्निंग होती है आप अपने लोगों का भर दें, कितने लोगों की, सिर्फ uh, मेरे केस में मैं एक ही हूँ। टोटल जो है फैमिली इनकम कितनी हो जाती है पर एनुअल, तो मेरा समझ लीजिए कि कम से कम मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूँ, तीन लाख रुपए मेरा जो है वो हो जाता है आ, साल भर में। और आपका जो है कि operated by guardian, any one any two, जिसको भी आप करना चाहें, जहाँ से करना चाहें वो आप कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसके बाद जो है I want to I want to private my fingerprint during V K Y C, तो के वाई सी करने के लिए आप जो है फिंगरप्रिंट दे सकते हैं। Self mode of operation select details, तो सेल्फ मोड इसमें आ, मुझे देखना पड़ेगा। हो जाने के बाद कंप्लीट आपकी सारी डिटेल्स जो है यहाँ पे आ जाएगी। जैसे आपका नाम आएगा, लास्ट नेम आएगा, डेट ऑफ बर्थ आएगी, जेंडर क्या है आपका, ये सारा कुछ आ जाएगा। आपने ईमेल क्या डाला है, मम्मी का नाम क्या है, पिताजी का क्या नाम है और pan card का क्या है, ये सब सारी चीज़ें आपकी जो है आ जाएंगी।
उसके बाद जो है सबमिट करके एक्सेप्ट कर लेना है, आपको प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद ही आपका जो है आईडी जनरेट प्रोसेस में जाने लगेगा। उसके बाद आपकी एक वीडियो केवाईसी होगी, वो उसके बिना आपका जो है कोई चीज़ें रजिस्टर्ड नहीं हो सकती। तो आ, मेरा जो है Fino now will try to connect to our employee performance perform your video KYC. तो वीडियो केवाईसी के लिए लेंस दें, लिंक देंगे, आपको सिंपली जो है इस पर कर देना है। तो इसको चेक मार्क करके स्टार्ट कर दीजिए। वीडियो केवाईसी के लिए ये कह रहा है। तो शेड्यूल आप चाहें तो बाद में भी कर सकते हैं और अभी चाहें तो अभी कर सकते हैं। शेड्यूल मान लीजिए मैंने बाद में कर दिया और मान लीजिए मैंने कल का डेट दे दिया कि अक्टूबर आज सो मंडे को हमने दे दिया डेट। मैंने जो अपना fino बैंक का सीएसपी है वो वीडियो केवाईसी वो मैंने नेक्स्ट डे मंडे को कर दिया है। तो मेरा मंडे को ऑटोमेटिक वो fino Payment Bank वाले जो भी कस्टमर हैं कस्टमर केयर से उनकी तरफ से कॉल आएगा मुझे वीडियो केवाईसी करने के लिए। सेम ऐसे ही आपका भी होगा। तो जब आपका ये Fino Payment Bank की आईडी मिल जाती है तब आप इन सब सर्विसों का जो है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि fino Payment Bank अकाउंट आप जो है सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं, करंट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। डेबिट कार्ड जो है डेबिट कार्ड आपको आ, ये देंगे तो डेबिट कार्ड मतलब एटीएम कार्ड है, इस कार्ड का यूज़ जो है आप किसी भी एटीएम पे जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी चीज़ आपका जो है इंश्योरेंस भी करा सकते हैं, fino पे भी कर सकते हैं, पेमेंट किसी को भी कर सकते हैं, ले सकते हैं, दे सकते हैं पेमेंट। तो ये सब आ, हमारी आ, जो आज की जानकारी थी वो fino Payment Bank पे है। अब इसमें कमीशन कस्टमर को यही मिलता है कि पर ट्रांजैक्शन पे आपका जो है चाहे वो सौ रुपये एक रुपये से लेके सौ रुपये से कम पे करेंगे तो उनको एक रुपये भी नहीं मिलेगा। पाँच सौ के बीच में अगर करते हैं वो ट्रांजैक्शन तो उस पर पाँच रुपये मिल जाता है। अब पाँच सौ के ऊपर अगर वो करते हैं तो दस रुपये आपका जो है कमीशन मिलता है। अकाउंट ओपनिंग पे जो है बीस रुपये तीस रुपये यही चार्ज मिलते हैं, आ, कमीशन जो भी होता है। तो इस तरीके से Fino Payment Bank का था। कृपया हमारे चैनल को जरूर ज़रूर जो है सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें, ताकि हम आपको नेक्स्ट वीडियो में एयरटेल पेमेंट बैंक के बारे में बताएंगे कि आप उसकी कैसे आईडी ले सकते हैं। इनका कुछ सर्वर ज़्यादा ही बिजी है और ऊपर से जियो की नेट भी नहीं काम कर रही है।